हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं राजकुमार सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप सभी लोगों की लगातार कोशिश से रेलवे ने जरूर कुछ पॉजिटिव रिजल्ट दिया है, लेकिन आपको अभी थमना नहीं है और अपनी कोशिश को लगातार करते रहना है। आप लोगों की कोशिश का परिणाम ये है कि जो एज रिलैक्सेशन थी वो तीन साल के लिए ज़रूर बढ़ा दी गई है। जो एज पहले जनरल कैटेगरी के लिए ALP में 18 से 30 साल थी, अब उसको 18 से 33 साल कर दिया गया है। यानी जनरल कैटेगरी का बच्चा अब 33 साल तक की एज का जो बच्चा होगा वो ALP में अप्लाई कर सकता है, जो अभी आपका नोटिफिकेशन आया हुआ है। उसके अलावा गवर्नमेंट ने यह भी कहा है कि हम हर साल अब ALP और Technician की जो पोस्ट है उस पर वैकेंसी निकालेंगे। एक नोटिफिकेशन तो अभी आपका आया है, जो अगला नोटिफिकेशन आएगा गवर्नमेंट का ये कहना है कि 2025 के जनवरी में हम नोटिफिकेशन देंगे। एक तो अभी 2024 की जनवरी चल रही है, 2025 के जनवरी में हम अगला नोटिफिकेशन देंगे वैकेंसी का, यानी लगभग हर साल हम वैकेंसी निकालेंगे, ऐसा कहा जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, जो कि नोटिफिकेशन में आया है। ये पूरा होगा कि नहीं वो बात की बात है, बट ऐसा भी कहा जा रहा है। और दूसरी चीज गवर्नमेंट ने यह भी कहा है कि अभी जो वैकेंसी आई है वो ALP की वैकेंसी आई है, Technician की वैकेंसी हम जल्द ही रिलीज करेंगे और मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है फरवरी महीने में Technician की Post के लिए अलग से नोटिफिकेशन आए। यानी जो नोटिफिकेशन अभी ALP की Post के लिए आया हुआ है, ऐसे ही एक सेपरेट नोटिफिकेशन Technician की Post के लिए आएगा। तो जो बच्चे Technician के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी आसान्वित रहने की जरूरत है, उनको हताश नहीं होना है। हो सकता है फरवरी महीने में उसका नोटिफिकेशन आए Technician के लिए। और जो अगली बात है कि आप लोगों के लगातार कोशिश से, प्रोटेस्ट से या डिजिटल प्रोटेस्ट से आप लोगों के गवर्नमेंट ने डेट दे दी है। अब ये डेट हो सकता है गवर्नमेंट किसी और मोटिव से दी हो कि आप लोग थोड़ा सा पढ़ाई पे ध्यान लगाएं या जो भी हो। खैर गवर्नमेंट ने एक नोटिफिकेशन निकाला है और उसमें इन्होंने लिखा है कि जो आपका सीबीटी वन होगा उसकी क्या डेट होगी और सीबीटी टू की डेट क्या होगी। जो सीबीटी वन होगा आपका ALP 2024 का, वो होगा आपका जून से अगस्त के बीच में। पहले तो लास्ट डेट 19 फरवरी है फॉर्म भरने की, फॉर्म भरना स्टार्ट किया जा चुका है। तो आप अपने आसपास का जो जोन हो जहां पे ठीक ठाक संख्या में सीट्स हो उस जोन को सेलेक्ट करके फॉर्म भरिए। जोन आपको वो सेलेक्ट करना है जो एक तो थोड़ा सा आपके करीब में हो और जहां सीटों की संख्या ठीक ठाक हो, ऐसा नहीं कि बहुत कम सीटें हैं, ठीक सीटों की संख्या भी ठीक ठाक हो और जोन आपके घर के थोड़ा आसपास हो। लेकिन सिर्फ घर के आसपास हो उसको नहीं सेलेक्ट कर देना, सीटों की संख्या भी थोड़ा ठीक ठाक आपको देख करके सेलेक्ट करना है। फॉर्म भरने की लास्ट डेट 19 फरवरी है। सीबीटी वन का जो एग्जाम होगा वो जून से अगस्त के बीच में होगा, यानी जून जुलाई अगस्त इसी के बीच में आपकी कोई डेट पड़ेगी। और सीबीटी टू का एग्जाम सितंबर महीने में हो जाएगा। यानी जो नोटिफिकेशन आया हुआ है इसके हिसाब से सीबीटी वन और टू में बहुत ज्यादा गैप नहीं है या बिल्कुल भी गैप नहीं है, या एक आध महीने डेढ़ महीने का गैप आपको मिलने वाला है। तो आपको करना क्या है कि अगर मैं मान लूं कि ये फॉलो करेगी गवर्नमेंट, अगर मान लिया जाए, तो आपको सीबीटी टू के लिए भी थोड़ा सा तैयारी साथ साथ लेके चलनी है। जैसे मैथ्स और रीजनिंग आप पढ़ोगे वो सीबीटी वन में भी काम आएगी, सीबीटी टू में भी काम आएगी। तो मैथ्स रीजनिंग जो आप सीबीटी वन के लिए पढ़ेंगे वो सीबीटी टू में काम आएगी, उसके लिए आपको अलग से कुछ पढ़ना नहीं है।
जो आपकी ट्रेड का हिस्सा है जो सीबीटी टू में आएगा उसके लिए आपको थोड़ी थोड़ी कोशिश अभी से करते हुए फिर चलनी है, क्योंकि ट्रेड का हिस्सा ऐसा है जो एक महीने में, डेढ़ महीने में आप बहुत अच्छे से कवर नहीं कर पाओगे। तो थोड़ा सा ट्रेड पे ध्यान दीजिए और साथ ही साथ basic science and engineering drawing का जो हिस्सा है, जहां से आपके सवाल आने हैं, बारह टॉपिक जो मेंशन कर रखा है, जिसमें हीट एंड टेम्परेचर है, सिंपल लीवर एंड मशीन है, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी है, इलेक्ट्रिसिटी है, इन्वायरमेंट है, IT literacy यानी कंप्यूटर है, ये सारे बारह टॉपिक जो है उसको भी थोड़ा थोड़ा पढ़ते हुए आपको चलना है। यानी जो basic science and engineering drawing का बारह टॉपिक है वो और ट्रेड, उस पर थोड़ा थोड़ा आपको ध्यान देते हुए चलना है। अगर सीबीटी वन और टू के बीच में चार पांच छह महीने का गैप मिलता तब तो मैं नहीं कहता कि आप बहुत ज्यादा सीबीटी टू पे फोकस करो, पर थोड़ी थोड़ी कोशिश आपको सीबीटी टू के लिए करनी है। बट पहला फोकस तो सीबीटी वन पे ही होना चाहिए कि अगर maths, reasoning, physics, chemistry, bio, current affairs, ये सारी चीजें ही आपके अच्छे से तैयार नहीं होंगी तो सीबीटी वन में ही लटक जाओगे आप, और सीबीटी वन में लटक जाओगे तो सीबीटी टू की नौबत आएगी नहीं। इसलिए आपको सीबीटी वन को टॉप प्रायोरिटी पे रखना है। लेकिन सीबीटी वन के बाद बहुत ज्यादा समय नहीं मिलता है सीबीटी टू में, इसलिए सीबीटी टू का वो हिस्सा जो आपकी कमजोर कड़ी जैसे ट्रेड या basic science and engineering drawing, उस पर आपको थोड़ा थोड़ा ध्यान देते हुए चलना है। साइको का टेस्ट आपको नवंबर में होगा। साइको में ज्यादा टाइम टाइम नहीं लगेगा तैयारी करने में, पंद्रह बीस दिन के ढंग से मेहनत आप कर दोगे तो साइको के लिए आप तैयार हो जाओगे। तो इस डेट को देख करके बस ये कहना कि आपका मान लीजिए आज फरवरी स्टार्ट हो गई, अभी तो आज तीस जनवरी है, मान लीजिए जनवरी खत्म, फरवरी स्टार्ट हो गई, तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, यानी आपके पास पांच महीने है, पांच से छह महीने का आपके पास टाइम है। तो पांच से छह महीने के बाद सीबीटी वन होगा और सीबीटी वन होने के एक महीने, बीस दिन, डेढ़ महीने के बाद सीबीटी टू होगा। तो आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा नहीं है। तो हो सकता है गवर्नमेंट आपके ध्यान को थोड़ा सा पढ़ाई पे लगाने के लिए ऐसा नोटिफिकेशन निकाल दी हो कि आप लोग धरने पे ध्यान कम दीजिए, प्रोटेस्ट पे ध्यान कम दीजिए, पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। तो आपको पढ़ाई पे तो ध्यान देना ही हो, तो आपकी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है, उससे तो समझौता करना नहीं है। लेकिन जब लोहा गर्म है तो उसको हथौड़ा मारने का समय यह है, तो प्रोटेस्ट करते रहिए कि वैकेंसी बढ़ाने की जितनी भी गुंजाइश है गवर्नमेंट वैकेंसी बढ़ाए। गवर्नमेंट ने कहा है कि हम Technician की Post निकालेंगे और मोस्ट प्रॉब्ली फरवरी में नोटिफिकेशन आएगा। हम हर साल लगभग नोटिफिकेशन निकालेंगे। पहले जैसे हम पाँच पाँच साल का गैप करते थे, गवर्नमेंट ने कहा है या अश्विनी वैष्णव जी ने कि हम अब हर साल कोशिश करेंगे वैकेंसी निकालने की। 2025 जनवरी में भी नोटिफिकेशन आएगा अगली वैकेंसी का। लेकिन वैकेंसी बढ़ाने के लिए आप लोग जो कोशिश कर रहे हैं, सारे टीचर्स और सारे बच्चे, वो कोशिश लगातार आप करते रहेंगे, ठीक है। तो कोशिश के साथ साथ आपको अपनी पढ़ाई पे भी ध्यान देना है। नोटिफिकेशन गवर्नमेंट ने जारी कर रखा है, आप इसको पढ़ सकते हो। तो साइको के लिए आपको बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है परेशान होने की, आपको भी सीबीटी वन पे ध्यान देना है और साथ साथ सीबीटी टू पे भी ध्यान देना है। दोनों में देखना है कौन सा हिस्सा आपका वीक पॉइंट है, उसको पढ़ते हुए चलना है। उसके अलावा अगर आप इन बैचेज की तलाश में है तो career will app पे आपका ALP और Technician का बैच चल रहा है। जितनी भी ट्रेड होती है सबका ट्रेड का स्पेशल बैच भी चल रहा है। Basic science and engineering drawing का बैच भी career will app पे चल रहा है और ALP का सीबीटी वन प्लस टू का फुल बैच भी चल रहा है फिटर और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का। अगर ये बैच आपको career will app पे नहीं दिख रहा है ना, तो आप करना क्या, सबसे पहले तो अपने फोन में आप career will app और डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर वगैरह रजिस्टर करने के बाद ऐप खोलने के बाद सबसे नीचे एक लाइव क्लास का ऑप्शन आता है। ऐप जैसे ही खोलोगे आप सबसे नीचे बीच में एक लाइव क्लास का ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक करना आप। उस पर क्लिक करने के बाद ऊपर अलग अलग एग्जाम का सेक्शन होगा, एसएससी, बैंक, टीचिंग। आप उसमें और थोड़ा राइट साइड जाएंगे तो जेई एंड आईटीआई एग्जाम का एक सेक्शन नजर आएगा। उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जितने भी इसके बैचेज चल रहे हैं वो बैचेज आपको दिख जाएंगे, वो बैचेज आपको दिख जाएंगे। फिर जिस बैच की आपको जरूरत है वो बैच आप ज्वाइन करके अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं। आपकी जो भी ट्रेड हो या अगर आप फुल बैच लेना चाहते हो, ठीक है। जो जो बैचेज अभी चल रहे हैं उसमें एक basic science and engine drawing का हिस्सा है, ये सेपरेट बैच चल रहा है। ये है आपका ट्रेड स्पेशल बैच भी चल रहा है। अगर आपको सिर्फ इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का बैच चाहिए, सिर्फ फिटर का बैच चाहिए, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का ट्रेड का बैच चाहिए, मैकेनिक मोटर व्हीकल का बैच चाहिए, डीजल मैकेनिक का चाहिए, हीट <coughs> हीट इंजन का चाहिए, आरएसी का चाहिए, वेल्डर का चाहिए, अगर आपको ट्रेड के स्पेशल बैचेज चाहिए सिर्फ ट्रेड का, वो भी career will app पे चल रहा है। अगर आपको फुल बैच चाहिए सीबीटी वन प्लस टू का, तो फुल बैच दो ट्रेड का चल रहा है सीबीटी वन प्लस टू के लिए, एक इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का और एक fitter trade का। एक इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का फुल बैच है, इसमें सब कुछ है सीबीटी वन प्लस टू। एक फिटर का फुल बैच है, इसमें सब कुछ है सीबीटी वन प्लस टू। तो ये बैचेज आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपकी ट्रेड इलेक्ट्रीशियन है या फिटर है। बाकी ट्रेड के स्पेशल बैचेज भी चल रहे हैं, बाकी जेई वे के बैचेज भी चल रहे हैं। और अगर आपको बैच से लेके एग्जाम से लेके रिलेटेड कोई और क्वेरी है जिसको लेके आप परेशान हो, तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके पूछ सकते हो, आपको एक दो दिन तीन दिन के अंदर रिप्लाई जरूर मिलेगा। ठीक है, तो आपको करना क्या है, आपके पास ये मौका जो मिला है, लगभग साढ़े पाँच हज़ार छः हज़ार जो वैकेंसी ALP की आई हैं और फिर Technician की वैकेंसी आएंगी, वहां पे भी आपको कुछ मौका मिलेगा। जिन बच्चों के पास क्वालिफिकेशन आईटीआई की है वो Technician की Post पे जा सकते हैं। तो ALP की Post के लिए तो आईटीआई वाले, डिप्लोमा वाले, बीटेक वाले सभी बच्चे जा सकते हैं, लेकिन जो Technician की Post आएगी उसके लिए आईटीआई आपके पास होना चाहिए। तो आपके पास एक शानदार और सुनहरा मौका है, इसके लिए आप अपनी पूरी शिद्दत के साथ मेहनत करिए, आगे बढ़िए। मैथ्स वगैरह, रीजनिंग वगैरह जो भी है उसको बहुत शानदार तरीके से पढ़िए। और जो फुल बैचेज चल रहे हैं career will app के, इसमें जितने भी नॉन टेक के टीचर्स हैं बहुत ही शानदार हैं। रीजनिंग आपके पीयूष वासने सर की है, मैथ्स आदित्य वशिष्ठ सर की है, और भी सारे टीचर्स शानदार हैं। तो आप सीबीटी वन की तैयारी साथ साथ करते रहिए, सीबीटी टू पे भी थोड़ा थोड़ा ध्यान देते रहिए और अपनी पूरी कोशिश करिए कि इस बार आपको अपने लिए एक सीट हासिल करनी है। और जो आप लोग सारे बच्चे और सारे टीचर्स एकाग्रचित होकर के जो कोशिश कर रहे हैं सीट बढ़ाने को लेकर के, वो कोशिश भी लगातार चलती रहनी चाहिए कि सीटें बढ़ें। एज रिलैक्सेशन देखो, मेहनत का परिणाम मिला कि एज रिलैक्सेशन 3 साल का दिया गया है बच्चों को और Technician की वैकेंसी भी अलग से निकाली जा रही है। तो आपकी मेहनत ने परिणाम दिखाया है और लगातार आपको कोशिश करते रहनी है सीट्स बढ़वाने को लेकर के और पढ़ाई को लेकर के, दोनों चीजों को लेकर के, क्योंकि सीट्स कितनी भी बढ़ जाए अगर आपकी तैयारी अच्छी नहीं है तो सब कुछ बेकार है, सब कुछ फिर बेकार है। तो आपको मेहनत करते रहनी है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, बाकी हम किसी दूसरे सेशन में आपसे दोबारा मुलाकात करेंगे। Bye bye everyone.